नमस्कार दोस्तों, अनअकैडमी आपके लिए लेके आया है एक special category that is JEE NEET foundation and NTSE। आप एट्थ नाइन्थ टेंथ में होते हुए अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो JEE NEET foundation and NTSE इस कैटेगरी में। इस कैटेगरी में आपका सिलेबस तो कंप्लीट करवाया ही जाएगा, बट साथ ही में आप अपनी जेई की प्रिपरेशन और नीट की अर्ली प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं आपकी एट नाइन टेंथ की क्लास में ही। जी हाँ, इस क्लास में रहते हुए अगर आप आगे का प्रिपरेशन कर लेते हैं तो आपको आगे किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। और एक बात आपको बता दूं कि एक ही फीस के अंदर आपका जेई का प्रिपरेशन भी हो रहा है, एक ही फीस के अंदर आपके, आप अगर नीट में जाना चाहते हैं नीट का प्रिपरेशन भी हो रहा है, एक ही फीस के अंदर आपका एनटीएसई का प्रिपरेशन हो रहा है, एक ही फीस के अंदर आप जिस क्लास में हैं उस क्लास के बैचेस भी आप कर रहे हैं। तो आपको बहुत ज़्यादा कुछ करना नहीं है, सिर्फ आपको अनअकैडमी का ऐप डाउनलोड करना है। अगर आपने ऐप डाउनलोड किया और ऐप डाउनलोड करने के बाद में अगर आपसे कोई कोड पूछता है, पवन वाघ कोड डाल के आपको आगे जाना है और सीधे सीधे सब्सक्रिप्शन लेना है। आप जब सब्सक्रिप्शन ले लेते हैं तो आपको यहाँ पर किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं आता है। मतलब एक ऐसी कैटेगरी है जहाँ आप तरीके से प्रिपरेशन कर सकते हैं। अगर आप रेट देख लेते हैं तो यहाँ पर एक बात समझ लीजिए कि 21,000 है वो भी सिर्फ 24 महीने का, और ब-, यहाँ 17,500 है वो है सिर्फ, अ, 12 महीने का। मतलब अगर आप इस प्राइस में भी नहीं लेना चाहते, इससे भी कम में लेना चाहते हैं, तो आपको ये करना होगा कि Pawan Wagh referral code use करना होगा। जैसे ही आप पवन वाघ रेफरल कोड यहाँ पर लगाते हो, यहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है, तो आपका प्राइस जो है वो रिड्यूस हो जाता है। 17,500 जो 21,000 का 2 साल का सिल-, अ, है आपका कोर्स, वो आपको 18,900 में पड़ता है, और 17,500 का जो है वो 15,750 में पड़ता है। मतलब सीधे-सीधे आप यहाँ पर डिस्काउंट आपको 10% का मिल जाएगा। लेकिन एक बात ध्यान रखिए दोस्तों, ये जो डिस्काउंट है ये 10% से, ये जो डिस्काउंट है 10% से रिड्यूस हो रहा है। अगले महीने 28 तारीख के बाद में, मतलब 28 फरवरी के बाद में ये 10% नहीं होगा, ये सिर्फ 5% होगा। और ये प्राइजेस भी हाइक होने वाली है, ये प्राइजेस बढ़ने वाली है। तो जितनी जल्दी हो सके आप सब्सक्रिप्शन लेकर अपनी पढ़ाई शुरू कर दीजिए। अगर आप 8 9 टेंथ में हैं तो बिल्कुल राइट टाइम है आप सभी के लिए कि फटाफट सब्सक्रिप्शन लीजिए और फटाफट अपना स्टडी शुरू कर लीजिए।
Hello everyone, welcome to Pawan Wagh Academy. I am Ankita और आज के क्लास में हम लोग देखेंगे आपका नेक्स्ट वाला पार्ट electrochemistry वाले चैप्टर का। लास्ट वाले क्लासेस में मैंने आपको बताया था कि हम लोग किसी भी अननोन सॉल्यूशन की अगर मुझे कंडक्टिविटी को निकालना है तो किस तरीके से कंडक्टिविटी सेल की हेल्प से हम लोग उस पर्टिकुलर सॉल्यूशन की कंडक्टिविटी को कैलकुलेट कर सकते हैं। हम लोगों ने उससे रिलेटेड फॉर्मूलेस को भी लास्ट वाले क्लास में डिस्कस कर लिया था, लेकिन जो वो फॉर्मूले के ऊपर में आपका न्यूमेरिकल था उसको डिस्कस नहीं किया था क्योंकि टाइम थोड़ा शॉर्ट था। तो चलिए आज के क्लास में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं लास्ट वाले टॉपिक का पहला वाला न्यूमेरिकल, और वो न्यूमेरिकल डिस्कस करने के बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे Electrochemical Cell को। तो चलिए देखते हैं हम लोग उस पर्टिकुलर न्यूमेरिकल को। हम लोग सबसे पहले जो आपका न्यूमेरिकल डिस्कस कर रहे हैं जो कि जिसका पूरा का पूरा फॉर्मूलेज, पूरे के पूरे कंसेप्ट लास्ट वाले क्लास का है, ठीक है। तो अगर आपने लास्ट वाले क्लास को नहीं देखा है तो एक बार आप लोग सारे के सारे वो लास्ट वाले क्लास को देखो, उसके बाद ही इस वीडियो को कंटिन्यू करना, क्योंकि अभी जो हम लोग सबसे पहला वाला प्रॉब्लम ले रहे हैं वो है आपके लास्ट वाले क्लास के ऊपर बेस्ड। तो चलिए देखेंगे, हम लोग डिस्कस कर रहे हैं आपके पेज नंबर 97 का problem 5.5। We are discussing problem 5.5। तो चलिए देखेंगे उस प्रॉब्लम को। Problem 5.5 में आपको दे रखा है एक कंडक्टिविटी सेल। सबसे पहली चीज़ तो ये है, जब आपने इस क्वेश्चन को पढ़ा कंडक्टिविटी सेल, तो दिमाग में क्वेश्चन आ ही गया होगा कि यहाँ पे आपको कंडक्टिविटी का कुछ ना कुछ खेल खेलना है। इसी का मतलब आपको यहाँ पे कंडक्टिविटी के कैलकुलेशन करने का है, क्योंकि सेल का नाम क्या है, कंडक्टिविटी सेल। आपको सबसे पहले जो कंसंट्रेशन का वैल्यू दे रखा है वो है 0.01 मोलर के सी एल सॉल्यूशन। ये आपको दे रखा है 25 डिग्री सेल्सियस पे, और इस सॉल्यूशन का आपका जो रेजिस्टेंस है वो है 604 ओम्स। साथ ही साथ आपको इस वाले सॉल्यूशन का जो कंडक्टिविटी का वैल्यू है वो दे रखा है 0.00141 ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स। देखो आपको क्वेश्चन में 0.01 मोलर के सी एल सॉल्यूशन दे रखा है, उसका रेजिस्टेंस दे रखा है और साथ ही साथ उसकी कंडक्टिविटी भी दे रखी है। I hope आप सबको याद होगा कि मैंने आपको लास्ट वाले क्लास में बताया था कि आर का मतलब रेजिस्टेंस होता है और के का मतलब कंडक्टिविटी होता है। ये आपको दे रखा है। साथ ही साथ आपको बोला गया है सेम सेल, बहुत बहुत काम की चीज़, सेम सेल आपको दे रखा है सेम सेल। अगर सेम सेल आ जाए ना तो सेम सेल वर्ड जो है ये एक ऐसा वर्ड है जो आपको क्वेश्चन का पूरा का पूरा बता देता है कि आपको क्वेश्चन को कैसे करना है। लेकिन आप लोग इस वर्ड को देखते नहीं हो, डायरेक्टली अपने कैलकुलेशन में भिड़ जाते हो और याद ही नहीं आता है कि क्या करना है। ये सेम सेल वर्ड ही सब कुछ बयां कर देता है जो हम लोग एक्चुअली नोटिस नहीं करते। चलिए बढ़ते हैं आगे। आपको दूसरा वाला जो सोल्यूशन दे रखा है वो है 0.001 मोलर AgNO3 solution, ये आपको दे रखा है। साथ ही साथ आपको इसका रेजिस्टेंस का वैल्यू दे रखा है 6530 ओम्स और आपको उसी के साथ साथ इसका कुछ भी कंडक्टिविटी का वैल्यू नहीं दे रखा है। आपको क्वेश्चन में बोला गया है कंडक्टिविटी और मोलर कंडक्टिविटी निकालने के लिए इस पर्टिकुलर सॉल्यूशन की आपको इसकी कंडक्टिविटी निकालनी है, साथ ही साथ आपको इसकी मोलर कंडक्टिविटी भी निकालनी है। तो हमें क्वेश्चन के अंदर में ये वाले सेल के बारे में, ये वाले सॉल्यूशन के बारे में के सी एल के सारी इन्फॉर्मेशन दे रखी है। बट जब मैं बात करूंगी इस पर्टिकुलर सॉल्यूशन के लिए तो इसके लिए मुझे कंडक्टिविटी और मोलर कंडक्टिविटी का वैल्यू क्वेश्चन में नहीं दिया गया है, मुझे इन वैल्यूज़ को कैलकुलेट करना है। चलिए आ जाएंगे यहाँ पे। आगे मैंने यहाँ पे ये जाना कि यहाँ पे जैसे कि आपको दे रखा है सेम सेल, और मैंने आपको बताया कि इस सेम सेल वर्ड ने ही आपको सब कुछ बता दिया है। तो ये सेम सेल वर्ड बताता क्या है? ये सेम सेल वर्ड आपको बोलता है कि दोनों के दोनों सेल कैसे है, सेम। अगर सेल है सेम तो उनके सेल कांस्टेंट का वैल्यू भी कैसा रहेगा, सेम। तो आपके सेल कांस्टेंट का वैल्यू क्या है? Cell constant value for both the solution is same. मतलब आपका जो बी का वैल्यू है वो क्या है, सेम। तो यहाँ पे मैंने ये जाना कि क्वेश्चन में मुझे दे रखा था कि आपका सेल है सेम, तो अगर सेल है सेम तो सेल कांस्टेंट का वैल्यू भी कैसा रहेगा, सेम। तो सेल कांस्टेंट का वैल्यू भी कैसा है, सेम। मतलब मेरे दिमाग में ये चीज़ आई कि अगर मैं ये वैल्यूज़ को कंसिडर करके बी का वैल्यू निकाल लूँ, अगर मैं ये सॉल्यूशन के लिए बी का वैल्यू निकाल लूँ तो वही वाला बी का वैल्यू ये सॉल्यूशन के लिए भी वही रहेगा, क्योंकि यहाँ पे लिखा गया है सेल कैसा है, सेम, सेल कांस्टेंट का वैल्यू कैसा है, सेम। तो इसके लिए जो भी बी का वैल्यू आएगा वही वैल्यू मैं इसमें यूज़ कर सकती हूँ। तो चलिए करेंगे उसको पहले कैलकुलेट। तो क्या मुझे अब बताने का ज़रूरत है कि सबसे पहले हम लोग सेल कांस्टेंट निकालेंगे? नहीं, वो तो समझ में ही आता है, बहुत ऑब्वियस है कि हमें सेल कांस्टेंट ही निकालना है। तो सेल कांस्टेंट का वैल्यू क्या होता है, आप सबको पता है। के का मतलब होता है बी अपॉन आर, इसी का मतलब बी का मतलब क्या हो जाएगा, के इंटू आर. आपको दस फॉर्मूले रट्टा मारने का ज़रूरत नहीं है कि पहले ये मारूंगा फिर ये मारूंगा, आप एक ही मारो ना। इस बी को लिखो, इस आर को ऊपर भेज दो, क्या बन गया, के इंटू आर. चलिए करेंगे इसको कैलकुलेट। के माने कि आपकी कंडक्टिविटी कितना वैल्यू है, zero point zero zero one four one into resistance का वैल्यू कितना है, सिक्स जीरो फोर ओम्स। ये वैल्यू आपको दे रखा है। चलिए अब हम लोग करेंगे इसको सॉल्व। जब आप ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जाते हो तो सबसे पहली चीज़ तो मैंने आपको जैसे कि बताया था कि अभी आप भले कैलकुलेटर का यूज़ कर ले, लेकिन पेपर में फंसोगे अगर कैलकुलेटर वहाँ पे क्योंकि नहीं मिलने वाला है। तो उससे बेटर है कि आप लोग टेन की पावर में कैलकुलेशन सीखो ताकि आपके कैलकुलेशन जल्दी भी हो, आंसर एक्यूरेट भी आए। ठीक है, तो चलिए करेंगे। अगर मैं इस पॉइंट को यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ भेज दूँ तो मैंने क्या लिखा है, मैंने लिखा है वन फोर्टी वन, टेन की power minus one, minus two, minus three, minus four, minus five.
तो मैंने यहाँ पे क्या जाना कि मैंने पॉइंट को यहाँ से यहाँ तक शिफ्ट करा दिया। इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है क्योंकि मुझे 0.00141 का टेबल नहीं आता, लेकिन मुझे 141 का मल्टीप्लिकेशन इजीली आता है, इसीलिए मैंने इस 0.00141 को 141 में कन्वर्ट कर डाला। कैसे? इस पॉइंट को मैं इधर लेके गई, इधर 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 इधर, तो मैंने पॉइंट को कितना डिजिट से शिफ्ट करवाया है? 1 2 3 4 5, इसलिए मैंने लिखा है 5। पॉइंट को कौन से डायरेक्शन में शिफ्ट करवाया? राइट साइड में, इसलिए साइन कैसा आया? माइनस। ये है आपका 604.0। तो क्या इस 604 को मैं ऐसा भी लिख सकती हूँ, 6.0 इंटू टेन की पावर, क्योंकि मुझे इस कैलकुलेशन को इतना बड़ा नहीं करना है तो मैंने इस 604 को 6.0 लिख दिया, क्योंकि मुझे 6 का टेबल आता है, 604 का टेबल नहीं आता। तो चलिए करेंगे आगे। इस पॉइंट को मैं लेके गई इधर इधर, तो मैंने क्या जाना, मुझे इस पॉइंट को यहाँ से यहाँ लाना था, 6 के बाद में, 6 के बाद में लाना था, तो मैंने इस पॉइंट को यहाँ शिफ्ट करवाया, यहाँ शिफ्ट करवाया। ध्यान से देखो, मैंने इस पॉइंट को कितने डिजिट से शिफ्ट करवाया है? 2 डिजिट से, इसलिए 10 की पावर में क्या आएगा? 2। कौन से डायरेक्शन में शिफ्ट करवाया है? लेफ्ट हैंड साइड में, तो वैल्यू कैसा आएगा? पॉजिटिव। चलिए इसको हम लोग ऐसा भी लिख सकते हैं, 141 इंटू सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस फाइव प्लस टू कितना होता है? माइनस थ्री। चलिए करेंगे आगे। आगे मैंने यहाँ पे ये जाना, मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई कर सकती हूँ। सिक्स वन ज़ार सिक्स, सिक्स फोर ज़ार ट्वेंटी फोर, सिक्स वन ज़ार six seven eight, eight forty six into ten की पावर माइनस थ्री। इसी को हम लोग ऐसा भी लिख सकते हैं zero point eight four six into ten, ठीक है। देखो क्या करेंगे, ये है आपका एट फोर्टी सिक्स पॉइंट ज़ीरो, तो अगर मेरे को इस टेन की पावर माइनस थ्री को हटाना है तो मैं इसको ऐसा भी लिख सकती हूँ, और इसी को आप ज़ीरो पॉइंट एट फाइव के टर्म्स में भी लिख सकते हैं। तो देखो मैंने टफ से टफ कैलकुलेशन को कितना इजी बना दिया। सबसे बड़ा रीज़न ये है, इस नंबर को मैंने 141 में कन्वर्ट कर दिया, इस 604 को मैंने 6.0 के टर्म्स में कन्वर्ट कर दिया। सिर्फ दिमाग में इतना फिट कर लो कि जब भी आपको कैलकुलेशंस 10 की पावर में लेके करने का है तो आप जितने डिजिट से उसको शिफ्ट करवाएंगे उतना वैल्यू आपके 10 की पावर में आएगा। अगर आपने पॉइंट को शिफ्ट करवाया है लेफ्ट हैंड साइड में तो आपका 10 की पावर में आप लोग प्लस करेंगे। अगर आप लोग पॉइंट को शिफ्ट करवाते हो राइट हैंड साइड में तो आप लोग पॉइंट को 10 की पावर माइनस से शिफ्ट करवाएंगे। बस वही काम किया है, यहाँ पे लेफ्ट में करवाया इसलिए 10 की पावर प्लस टू लिखा, यहाँ पे राइट में करवाया इसके केस में इसलिए 10 की पावर माइनस लिखा, minus five plus two minus three, और इसको हम लोग ऐसा भी लिख सकते हैं। हो गया कैलकुलेशन ईजी।
एग्जैक्ट आंसर लाना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि अगर बोर्ड के पेपर में एग्जामिनर आपसे एग्जैक्ट आंसर एक्सपेक्ट करता है, इसका मतलब एग्जामिनर को आपको कैलकुलेटर देना पड़ेगा। अगर वो आपको कैलकुलेटर नहीं दे रहा है तो आपका ये वाला आंसर भी अलाउड रहेगा, ठीक है ना। चलिए बढ़ेंगे आगे। सेकंड कैलकुलेशन ये है कि मेरा यहाँ पे बी का वैल्यू तो निकल गया, सेल कांस्टेंट का वैल्यू निकल गया, जिसका वैल्यू मेरा आया 0.85। तो ये रहा आपके सेल कांस्टेंट का वैल्यू 0.85। चलिए बढ़ेंगे आगे के कैलकुलेशन की तरफ। अगर मैं बात करती हूँ इस वाले सोल्यूशन की, फॉर 0.001 मोलर AgNO3 solution, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ये जाना कि वापस से वही वाला फॉर्मूला है, K equals to B upon R। तो चलो अब मुझे बताओ, इस वाले सॉल्यूशन का मैंने निकाल लिया B का वैल्यू। जो B का वैल्यू इस सॉल्यूशन का है वही B का वैल्यू इस सॉल्यूशन के लिए भी रहेगा, क्योंकि आपके सेल कैसे है, सेम। तो चलिए इस B का वैल्यू आपका आया है 0.85 अपॉन आपके R का वैल्यू। अब मुझे बताओ, मैं इस वाले कंसंट्रेशन के सॉल्यूशन का कैलकुलेशन कर रही हूँ, तो मैं आर का वैल्यू ये लिखूंगी या ये लिखूंगी? दिमाग लगाने की बात है, जिसके सॉल्यूशन को यूज़ करेंगे रेजिस्टेंस भी उसी का लिखेंगे, येस और नो। तो रेजिस्टेंस लिखेंगे इसका, इसका रेजिस्टेंस का वैल्यू है आपका 6530, ठीक है। चलिए करेंगे इसके कैलकुलेशन को। कैसा लग रहा है कैलकुलेशन देखने के बाद तो टफ लग रहा है ना। कहाँ ये 0.85 और कहाँ ये 6530, इतना बड़ा कैलकुलेशन अगर पेपर में करते बैठ गए तो समझो गए काम से, 3 घंटे भी कम है उस कैलकुलेशन को विदाउट कैलकुलेटर के। तो चलिए मैं आपको ट्रिक बताती हूँ कि इस टाइप के कैलकुलेशन को आपको सॉल्व कैसे करने का है पेपर में, क्योंकि पेपर में आपको कैलकुलेटर नहीं दिया रहेगा। चलिए देखेंगे इसको। सबसे पहली बात तो ये है कि मैं इस 0.85 को 85 बना सकती हूँ, बिल्कुल बना सकते हैं। देखो इधर, इधर और इधर, मैं इस पॉइंट को ऐसा भी लिख सकती हूँ 85.0 लिख सकते हैं। अब मुझे एक बात बताओ, मैंने इस पॉइंट को 2 डिजिट से शिफ्ट करवाया है, इस पॉइंट को मैं यहाँ लेके गई, मतलब मैंने इस पॉइंट को 2 डिजिट से शिफ्ट करवाया है, 2 डिजिट से करवाया है, इसलिए 10 की पावर में कितना आएगा, 2। कौन से डायरेक्शन में करवाया है, राइट हैंड साइड। जब भी पॉइंट को राइट हैंड साइड में शिफ्ट करवाते हैं तो 10 की पावर में क्या आता है, माइनस अपॉन ये है आपका 6530.0। क्या मैं इसको 65 बना सकती हूँ? बिल्कुल बना सकती हूँ। देखो इधर, इस पॉइंट को लेके गए इधर, इस पॉइंट को लेके गए इधर, ये बन गया आपका 65.3, ठीक है, येस और नो। तो ये पॉइंट था आपका यहाँ पे 650.0, ठीक है, ये था आपका पॉइंट। इस पॉइंट को मुझे शिफ्ट करवाना था, 65 के बाजू में लेके आना था, तो मैंने इस पॉइंट को इधर लेके गई, इधर लेके गई, तो मैंने इस पॉइंट को कितने डिजिट से शिफ्ट करवाया है, 2।
कौन से डायरेक्शन में करवाया है? लेफ्ट हैंड साइड। और जब भी हम लोग पॉइंट को शिफ्ट करवाते हैं लेफ्ट हैंड साइड में तो टेन की पावर में क्या आता है? प्लस। करेंगे आगे, ऊपर है 85, नीचे है 65 इंटू टेन की पावर, ऊपर कितना है? माइनस टू। जब ये प्लस टू नीचे वाला जाएगा ऊपर तो ये क्या बन जाएगा? माइनस टू। जब ये नीचे वाला प्लस गया ऊपर तो ये बन गया माइनस टू। आ जाएंगे आगे 85 अपॉन 65 इंटू टेन की power minus two minus two minus four. अब मुझे एक बात बताना, यहाँ पे है आपका 65, यहाँ पे है आपका 85। अगर आप इसको डिवाइड करने गए तो ये डिवाइड कुछ इसी तरीके से होगा क्या? देखो बरा, 65 वन ज़ार सिक्सटी फाइव और ये कुछ पॉइंट थ्री के आसपास आएगा या पॉइंट टू नाइन के आसपास आएगा, तो इसका वैल्यू आपका रहेगा वन पॉइंट थ्री इंटू टेन की पावर माइनस फोर। समझा या नहीं? अगर आप इसको ऐसे नहीं करवाते थे तो विदाउट कैलकुलेटर के सोचो ये कैलकुलेशन कितना मुश्किल हो जाता था, बट मैंने आपको इस कैलकुलेशन को यूँ करवा के दे दिया। उसका सबसे बड़ा रीज़न ये है, मैंने इस पॉइंट एट फाइव को एटी फाइव में कन्वर्ट कर दिया, मैंने इस सिक्स फाइव थ्री जीरो को सिक्सटी फाइव में कन्वर्ट कर दिया। मुझे सिक्सटी फाइव और एटी फाइव को अब डिवाइड करना आसान हो गया है मेरे लिए, ठीक है। सिक्सटी फाइव वन ज़ा सिक्सटी फाइव, तो ये हो गया। अब ट्वेंटी बचेगा तो वो तो डिवाइड नहीं होगा, तो पॉइंट में तो आएगा ही ना, तो इसका वैल्यू आ जाएगा आपका वन पॉइंट थ्री के आसपास। चलिए बढ़ेंगे आगे। थर्ड आपको देखो क्वेश्चन में निकालना क्या क्या है। आपको क्वेश्चन में निकालना था के और लैम्डा एम, तो चलिए अब निकालेंगे इस चीज़ को। तो थर्ड पार्ट है आपका मोलर कंडक्टिविटी का कैलकुलेशन। मोलर कंडक्टिविटी का आपका फॉर्मूला होता है वन थाउजेंड के अपॉन सी। चलिए अब मुझे बताओ वन थाउजेंड इंटू के का वैल्यू आपका कितना आया है? ये है आपके के का वैल्यू, ये है आपका के का वैल्यू। के का वैल्यू है आपका वन पॉइंट थ्री इंटू टेन की power minus four upon concentration. देखो दिमाग में एक चीज़ फिट कर लो, जब मुझे ये कैलकुलेशन इस सॉल्यूशन के लिए करना है तो मुझे कंसंट्रेशन भी इसी सॉल्यूशन का लेना पड़ेगा या नहीं? सोचने की बात है ना। जब इस सॉल्यूशन के कैलकुलेशन को करेंगे तो कंसंट्रेशन भी तो इसी सॉल्यूशन का लेंगे ना। आपके कंसंट्रेशन का वैल्यू है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन, तो इसको हम लोग इस वन थाउजेंड को लिख सकते हैं टेन की पावर प्लस थ्री इंटू इस वन पॉइंट थ्री को एज इट इज़ लिख देंगे वन पॉइंट थ्री इंटू टेन की पावर माइनस फोर। अगर अपॉन में आपका यह आ जाता है तो देखो आप कैसे करेंगे, इस पॉइंट को मैं इधर से इधर लेके जाऊंगी, इधर से इधर, इधर से इधर, तो ये आपका बन जाएगा वन पॉइंट ज़ीरो इंटू टेन की पावर मुझे बताओ आपने कितने नंबर से पॉइंट को शिफ्ट करवाया है? वन टू थ्री नंबर से करवाया है। थ्री नंबर से पॉइंट को अगर शिफ्ट करवाया है ना तो इसका वैल्यू आएगा थ्री। कौन से डायरेक्शन में करवाया है? राइट साइड में। राइट साइड में जब पॉइंट को शिफ्ट करवाते हैं तो क्या आता है? माइनस। इसको हम लोग लिख सकते हैं one point three into ten की पावर, यहाँ है आपका प्लस थ्री, यहाँ है आपका माइनस फोर। जब नीचे वाला माइनस थ्री ऊपर जाएगा तो वो क्या बन जाएगा? प्लस थ्री। तो इसका वैल्यू कितना आएगा? वन पॉइंट थ्री इंटू टेन की power three plus three six, six minus four कितना होता है? टू। तो आपका जो भी आंसर आएगा वो रहेगा वन पॉइंट थ्री इंटू टेन की पावर टू। इसी को आप लिख सकते हो वन थर्टी। वन थर्टी रहेगा आपकी मोलर कंडक्टिविटी का वैल्यू। तो इस तरीके से हम लोग कर सकते हैं ये सारे के सारे कैलकुलेशन को। समझा या नहीं? तो बस इतना समझ लो कि अगर आपको कहीं पे भी आ जाए सेम सेल, याद रखना है कि दोनों के दोनों सॉल्यूशन का सेल कांस्टेंट कैसा है? सेम। तो पहले इसका सेल कांस्टेंट का वैल्यू निकाल लो, इसमें सब्सटीट्यूट कर दो और यहाँ से के का वैल्यू निकाल लो। सोचने की बात है, अगर के नहीं आएगा तो लैम्बडा एम कहाँ से आएगा, क्योंकि इसके फॉर्मूले में तो ये आता है ना। तो पहले आप इसको निकालोगे, जब ये निकालोगे तभी तो ये निकालेंगे ना, फिर निकालेंगे ये, ठीक है। तो लास्ट वाले क्लास में जो भी concept को देखा था उसका न्यूमेरिकल मैंने आपको बताया, कैलकुलेशन कैसे किए जाते हैं उसके साथ में। कैलकुलेटर तो दिया हुआ नहीं रहेगा, इसलिए ये टेन की पावर वाले कैलकुलेशन को सीखो। नहीं दिया है तो इसका स्क्रीनशॉट लो, इसको देखो, concept को अप्लाई करो, दो तीन बार प्रैक्टिस करो, आ ही जाएगा। ले लो स्क्रीनशॉट। चलिए अब क्या हुआ ना कि जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस वाले क्लासेस में बताया था कि जब भी हम लोग electrochemistry चैप्टर को पढ़ेंगे तो आपको उस चैप्टर के अंदर में दो सब डिविजन्स आएंगे। पहला सब डिवीजन जो रहेगा उसमें आपके सारे के सारे conductivity, conductance, resistance, resistivity, cell constant, ये सारे के सारे कैलकुलेशंस उसमें आएंगे। मोलर कंडक्टिविटी, कोलराउशेस लॉ, ये हो गया आपका एक पार्ट। दूसरा पार्ट आपको जो electrochemistry में है वो है आपको सेल। तो मैं आपको समझा देती हूँ कैसे क्या रहेगा। तो जब भी मैं बात करूँगी electrochemistry चैप्टर की, तो आपकी इस चैप्टर में है दो पर्टिकुलर पार्ट। पहला रहेगा आपका conductance related calculation, conductance related calculation जिसमें आपको सब पढ़ना है, conductivity, resistivity, resistance, concentration, molar conductivity, वो सारी चीज़ें आप पढ़ोगे यहाँ पर, ठीक है। कोहलराउशेस लॉ, सेकेंड पार्ट जो इस चैप्टर का है वो है आपके अलग-अलग टाइप के सेल। तो पेपर में आपको हर साल यहाँ से भी एक या दो क्वेश्चन आते हैं और यहाँ से भी एक या दो क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। ये जो मैं आपको बता रही हूँ क्वेश्चन, ये विथ ऑप्शन के साथ बता रही हूँ, मतलब आपको ऑप्शंस के साथ में यहाँ से क्वेश्चन मिलेंगे। तो हम लोगों ने अभी तक ये वाला पार्ट पूरा का पूरा कंप्लीट कर लिया है। अब हम लोग आज के क्लास में एंट्री लेंगे आपके इस पार्ट में जो कि है सेल। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट किए बिना देखते हैं अपने सेल के पार्ट को। तो चलिए देखेंगे Electrochemical Cell को। तो सबसे पहली चीज़ तो ये है, एक ऐसा सेल जिसके अंदर में इलेक्ट्रिकल और केमिकल एनर्जी का कन्वर्शन हो रहा है, उस सेल को हम लोग क्या बोलेंगे? Electrochemical Cell. क्योंकि सबसे पहली चीज़ जब मैंने इस वर्ड को पढ़ा तो मेरे दिमाग में एक ही चीज़ आई, यहाँ पे मुझे दो वर्ड दिख रहे हैं। पहला वर्ड है इलेक्ट्रो, दूसरा वर्ड है मेरा केमिकल। मतलब मैं ऐसा कह सकती हूँ, the cell in which, the cell in which the conversion of, the cell in which the conversion of electrical energy and chemical energy occurs is called as electrochemical cell. मतलब मैं यहाँ पे ऐसा कह सकती हूँ क्योंकि इस सेल का नाम ही है Electrochemical Cell, मतलब यहाँ पे आपकी इलेक्ट्रिकल और केमिकल एनर्जी का क्या हो रहा है? Inter conversion. इलेक्ट्रिकल और केमिकल एनर्जी का इंटर कन्वर्शन हो रहा है, इसलिए सेल का नाम भी क्या है? इलेक्ट्रो, ध्यान से देखो, Electrochemical Cell. समझा या नहीं? चलिए बढ़ेंगे आगे। आगे मैंने यहाँ पे ये जाना कि जो भी मेरा Electrochemical Reaction होती है, Electrochemical Reaction, बुक में बहुत सारा थेरी थेरी दे रखा है, इतना सारा थेरी पढ़ने का ज़रूरत नहीं है, जितना काम का है यूजफुल है बस उतना ही पढ़ेंगे तो सही रहेगा। अब मुझे एक बात बताओ, एक ऐसा सेल जिसमें इलेक्ट्रिकल और केमिकल एनर्जी का हो रहा है इंटर कन्वर्शन, उसका नाम है आपका Electrochemical Cell. अब इसका नाम है आपकी Electrochemical Reaction. मतलब मुझे एक बात बताओ कि जो भी आपकी रिएक्शन है वो किस पर होने वाली है? Electrochemical Cell पर। इसीलिए उस रिएक्शन का नाम क्या है? Electrochemical Reaction, क्योंकि वो रिएक्शन इस सेल पे हो रही है, इस Electrochemical Cell पे हो रही है, इसलिए उसका नाम क्या है? Electrochemical Reaction.
तो मैं इसको ऐसा लिख सकती हूँ, the oxidation and the reduction reaction, the oxidation and the reduction reaction taking place on the electrochemical cell, on the electrochemical cell is called as electrochemical reaction, is called as electrochemical reaction. तो यहाँ पे मैंने ये जाना कि अगर आपकी ऑक्सीडेशन और रिडक्शन रिएक्शन कहाँ पे होंगी इस Electrochemical Cell पर, तो उस रिएक्शन का नाम क्या रहेगा, Electrochemical Reaction. ले लो इसका स्क्रीनशॉट। चलिए अब मैं आगे बात करूंगी आपके Electrochemical Cell में एक्चुअली क्या-क्या होता है। तो पहले हम लोगों ने डिस्कस कर लिया Electrochemical Cell है क्या चीज़, फिर देखा Electrochemical Reaction क्या चीज़ है। अब हम लोग देखेंगे कि Electrochemical Cell जो होता है वो बनता कौन से कौन से चीज़ से है, तो देखेंगे उसको। तो आगे मैंने यहाँ पे ये जाना कि जो भी है ना मेरा Electrochemical Cell, Electrochemical Cell, Electrochemical Cell, उसमें होती है दो चीज़ें। पहला है आपका Electrode और दूसरा है आपका Electrolyte. तो आप जब भी Electrochemical Cell की बात करोगे, याद रखो ये चीज़ इतनी आप चिल मार के चल रहे होगे कि आपको लग रहा होगा कि ये चीज़ तो ऐसे ही है, बट सुनो, जब भी आप सारे के सारे सेल को एक्सप्लेन करोगे ना आगे में, तो आपको सबसे पहले उन सेल को एक्सप्लेन करने से पहले, वो सेल के रिएक्शन को एक्सप्लेन करने से पहले सबसे पहले तो बताना पड़ेगा कि भाई इस सेल के अंदर में Electrode क्या है और इस सेल के अंदर में Electrolyte क्या है। अगर आप कोई भी सेल का एक्सप्लेनेशन देने जाते हो, डायरेक्टली रिएक्शन बता दी और बताया नहीं कि Electrode क्या है, Electrolyte क्या है, तो आपको क्या वहाँ पे सच में मार्क्स मिलेंगे भी? नहीं मिलेंगे, क्योंकि आपने ये बताया नहीं कि वो सेल में Electrode और Electrolyte है क्या। हर एक सेल का Electrode और Electrolyte कैसा होता है, डिफरेंट। अब दिमाग में क्वेश्चन ये आता है कि चलो मुझे ये तो समझ गया कि Electrode और Electrolyte किसी भी सेल के अंदर में होता है, बट मुझे ये नहीं पता कि Electrode होता क्या है और Electrolyte क्या होता है। तो चलिए देखेंगे Electrode क्या होता है, Electrolyte क्या होता है। Electrode, तो जो भी आपके मेटल प्लेट की सरफेस है, metal plate surface on which oxidation and reduction reaction occurs, oxidation and reduction reaction occurs is called as electrode, is called as electrode. तो यहाँ पे मैंने ये जाना कि जो भी मेरा मेटल का सरफेस होता है ना, मेटल का प्लेट जो होता है जिसके ऊपर में ऑक्सीडेशन और रिडक्शन रिएक्शन होती है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Electrode. तो देखो इधर चलिए देख लेते हैं जल्दी से। अगर सपोज ये है आपका कोई सेल, तो ये है आपका Electrode. इस चीज़ को हम लोग बोलते हैं Electrode, क्योंकि ये है आपके मेटल की प्लेट, आपके मेटल के प्लेट की सरफेस जिसके ऊपर में ऑक्सीडेशन या रिडक्शन रिएक्शन होगा, इसीलिए मैंने इस चीज़ को क्या बोला है, Electrode, क्योंकि ये क्या है, मेटल की प्लेट। चलिए देखेंगे नेक्स्ट पार्ट। नेक्स्ट है आपका Electrolyte. जो भी आपका सॉल्यूशन है ना, जो भी आपका सॉल्यूशन है जिसके अंदर में आप Electrode को इमर्स कर रहे हो, उस चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, Electrolyte. तो मैं यहाँ पे लिख सकती हूँ the solution in the beaker, the solution in the container या in the beaker in which the electrolyte electrode is dipped, in which the electrode is dipped or immersed is called as electrolyte. अब मुझे एक बात बताना, अगर सच में आपको Electrode और Electrolyte का मतलब समझा ही नहीं, तो आप लोग डायरेक्टली अगर सेल पढ़ने लग गए तो क्या मतलब रहेगा उस चीज़ का। इसीलिए मैंने आपको सबसे पहले तो समझाया कि Electrode होता क्या है, Electrolyte क्या होता है, तो समझाया नहीं। तो जो भी है आपका मेटल का प्लेट या मेटल का सरफेस जिसके ऊपर अलग-अलग टाइप के रिएक्शन होते हैं, वो है आपका Electrode. एक ऐसा सॉल्यूशन, एक ऐसा सॉल्यूशन जिस, जिसके अंदर में आपने Electrode को डीप किया है ना, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Electrolyte. ले लो इसका स्क्रीनशॉट।
चलिए अब हम लोगों ने देख लिया कि Electrode क्या होता है, Electrolyte क्या होता है। अब चलिए देखेंगे आगे कि Electrode के टाइप्स कौन से कौन से होते हैं, क्योंकि अगर इस चीज़ को अभी नहीं देखा तो हर एक सेल में प्रॉब्लम जाएगी, क्योंकि आपको आगे में हर एक सेल आने वाले हैं। तो हर एक सेल में आप हमेशा क्या बताएंगे, Electrode क्या है, Electrolyte क्या है, Electrode के टाइप कौन से कौन से हैं, कैथोड क्या है, एनोड क्या है, मतलब एलिमेंट आपका कौन सा है उस पर्टिकुलर सेल में और आपके सेल के रिएक्शन क्या है, यही तो बताना है। लेकिन वो बताने के लिए पहले पता तो होना चाहिए Electrode है क्या, Electrochemical Cell है क्या, Electrolyte क्या है और Electrode के टाइप कौन से। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट किए बिना देखेंगे Electrode के टाइप कौन से कौन से होते हैं। तो आपके Electrode के दो टाइप होते हैं। जो पहला टाइप होता है वो रहता है कैथोड और दूसरा टाइप रहता है आपका एनोड। ठीक है, तो पहला रहता है आपका कैथोड, दूसरा रहता है आपका एनोड। तो सबसे पहली चीज़ तो दिमाग में मेरे क्वेश्चन ये आया होगा या आपके दिमाग में भी क्वेश्चन आया होगा कि कैथोड और एनोड अगर दो नाम है Electrode के, अगर नाम है दो, नाम है अलग अलग, तो काम भी कैसे रहेंगे अलग अलग। तो चलिए देखेंगे कि यहाँ पे कौन सी रिएक्शन होंगी, इसका काम क्या रहेगा और यहाँ पे कौन सी रिएक्शन होगी और इसका नाम, इसका काम क्या रहेगा। तो ये है आपका वो Electrode, the electrode on which reduction occurs, on which reduction occurs. मैं आपको ट्रिक बता रही हूँ उसको याद रखने का, बट फिलहाल के लिए टाइम बिंग के लिए आप इतना याद रखो, एक ऐसा electrode on which reduction occur is called as cathode. यह आपको फिजिक्स में भी हेल्प करेगा। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कैथोड। सोचने की बात है, कैथोड का उल्टा होता है एनोड। कैथोड पे हो रहा है रिडक्शन, तो एनोड पे क्या होगा, ऑक्सीडेशन। द Electrode, ट्रिक बताने की हूँ अभी, the electrode on which oxidation occurs, oxidation occurs is called as anode. अब चलिए, मुझे तो समझ में आ गया, लेकिन मुझे याद कैसे रहेगा? तो याद करो, आपने ओए वर्ड सुना है, ओए ओए, तो आप लोगों ने ओए वर्ड सुना है ना, तो एक है आपका ओ ए, बस इतना ही याद रखो। जिसको वो वाला सॉन्ग याद है ओए ओए, तो वो वाली चीज़ इसको याद रहेगी, क्योंकि ये है ओ, ओ मतलब ये आपका ऑक्सीडेशन, ये है आपका एनोड, तो ये है आपका ऑक्सीडेशन, ये है आपका एनोड। तो जिसको भी वो वाला सॉन्ग याद रहता है ओ ए ओ ए, बस उतना ही समझ लो कि यहाँ पे ओ है आपका ऑक्सीडेशन और ए है आपका एनोड, मतलब एनोड पे होता है ऑक्सीडेशन, तो कैथोड पे क्या होगा, रिडक्शन। ले लो इसका भी स्क्रीनशॉट और याद रखो, क्योंकि बहुत बहुत काम का है ये।
ये ट्रिक को याद रखो ओए वाली, ठीक है, ले लो स्क्रीनशॉट। चलिए अब हम लोगों ने इतना तो देख लिया कि Electrochemical Cell में क्या-क्या होता है, Electrode और Electrolyte. फिर हमने देखा Electrode क्या चीज़ है, Electrolyte क्या चीज़ है। फिर हम लोगों ने देखा भाई Electrode के टाइप कौन से कौन से होते हैं। अब हम लोग देखेंगे सबसे काम की चीज़ जिसमें हम लोग अभी एंट्री लेने वाले हैं, वो है आपका Types of Electrochemical Cell. चलिए देखेंगे उसको। तो नेक्स्ट है आपका टाइप ऑफ Electrochemical Cell. तो आपके Electrochemical Cell के टोटल दो टाइप्स होते हैं। जो पहला टाइप होता है उसका नाम होता है Electrolytic Cell, Electrolytic Cell. और जो दूसरा नाम होता है वो रहता है आपका गैल्वेनिक। गैल्वेनिक का ही एक और नाम होता है वोल्टाइक सेल। दिमाग में एक चीज़ फिट कर लो, पेपर में कहीं पे आपको दिया जाएगा गैल्वेनिक सेल, कहीं पे आपको दिया जाएगा वोल्टाइक सेल। भूलना नहीं है कि ये दोनों के दोनों कैसे है, सेम। और एक रहेगा आपका Electrolytic Cell. सबके दिमाग में इतनी चीज़ तो फिट होगी कि Electrochemical Cell में होने क्या वाला है। Electrochemical Cell में आपकी इलेक्ट्रिकल एनर्जी का और केमिकल एनर्जी का कंफर्मेशन, इसी का मतलब ट्रांसफॉर्मेशन होने वाला है। तो सबसे पहली चीज़ है आपको याद रखना है, इसका नाम ही है Electrolytic Cell. मतलब मैंने यहाँ पे ये जाना कि ये सेल में the cell in which electrical energy, जो भी आपकी इलेक्ट्रिकल एनर्जी है ना, is converted to chemical energy, is converted to chemical energy. मतलब इस टाइप के सेल में आपकी इलेक्ट्रिकल एनर्जी केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट होगी। खुद ही सोचो, इसका नाम ही स्टार्ट हो रहा है इलेक्ट्रिक से, क्योंकि इस सेल का नाम क्या है, Electrolytic Cell. ये सेल ही आपके इलेक्ट्रिक वर्ड से स्टार्ट हो रहा है। इसका मतलब इस सेल के अंदर में होने क्या वाला है, आपकी जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी है ना वो कन्वर्ट होंगी केमिकल एनर्जी में। हमेशा आपके दिमाग में एक ही चीज़ फिट रहती है कि इसमें वो था या उसमें वो था, फिट कर लो, ये स्टार्ट ही इलेक्ट्रिकल से हो रहा है। तो पहले क्या आएगा, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, फिर वो काय में कन्वर्ट होंगी, केमिकल एनर्जी में, ठीक है। आगे मैंने यहाँ पे ये जानना, आप अगर इस टाइप के सेल की बात करते हो तो ले लो आपकी मोबाइल की बैटरी, ठीक है। आप जब अपने फ़ोन को चार्ज करते हो, जब आप लोग अपने मोबाइल को या स्मार्टफोन को चार्ज करते हो, चार्जर लगाया और बटन को ऑन किया, ठीक है, तो आपने चार्जर से क्या दिया है, आपने चार्जर से अपने फ़ोन को इलेक्ट्रिसिटी दी, दी या नहीं दी, और फिर फ़ोन की जो बैटरी थी उसके अंदर केमिकल रिएक्शन हुए, और आपकी बैटरी हो गई चार्ज। मतलब आपने पहले अपने फ़ोन को क्या दिया? इलेक्ट्रिकल एनर्जी। फिर फ़ोन में क्या हुई? केमिकल एनर्जी। मतलब वो आपका क्या हुआ? Electrolytic Cell. समझा या नहीं? इलेक्ट्रिकल एनर्जी दी और वो कन्वर्ट हो गई केमिकल एनर्जी में। तो ये हुआ आपके स्मार्टफोन के चार्जर का एग्जाम्पल। चार्जर लगाया, पानी, सॉरी, चार्जर लगाया, बटन चालू किया। बटन जब चालू किया तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी दी और वो फिर काय क्या काय में कन्वर्ट हुई? बैटरी के अंदर में अलग अलग chemical reactions, chemical energy produce हुई। ठीक है, चलिए आगे मैंने यहाँ पे ये जाना, अगर इसके अंदर में इलेक्ट्रिकल एनर्जी का कन्वर्शन हो रहा है केमिकल एनर्जी में तो उसका नाम है Electrolytic Cell, इसका नाम है Galvanic or Voltaic Cell. तो जाहिर सी बात है इसका उल्टा क्या हो जाएगा इसमें, तो इसमें आपका नाम ही चालू हो रहा है इलेक्ट्रिकल से, इसलिए यहाँ पे इलेक्ट्रिकल एनर्जी का कन्वर्सन हो रहा है केमिकल एनर्जी में। यहाँ पे क्या हो जाएगा इसका उल्टा, the cell in which, the cell in which the chemical energy, chemical energy is converted to electrical energy, is converted to electrical energy is called as galvanic or voltaic cell, galvanic or voltaic cell. चलिए आगे मैंने यहाँ पे क्या जाना, ध्यान से सुनना। यहाँ पे तो केमिकल एनर्जी का कन्वर्शन हो रहा है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। आप लोगों ने घर में अपनी वॉच को देखा है, घड़ी को देखा है जो हैंगर पे रहती है, उसके अंदर आप क्या डालते हो? सेल डालते हो, है ना। वो घड़ी को चलाने के लिए क्या आपको इलेक्ट्रिसिटी देनी पड़ती है? नहीं, क्योंकि जब आप अपने घर की घड़ी के अंदर में डालते हो सेल को, तो उस सेल के अंदर में होती है केमिकल रिएक्शन, और वो केमिकल एनर्जी से आपका क्या प्रोड्यूस होता है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी। और फिर ही तो आपकी घड़ी चलती है ना। मतलब घड़ी में जब सेल डाला तो सेल के अंदर में हुई केमिकल एनर्जी का ट्रांसफॉर्मेशन, केमिकल रिएक्शन, और फिर वो काय में कन्वर्ट हुई? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। तो मैंने यहाँ पे ये जाना कि उस सेल के अंदर में केमिकल एनर्जी काय में कन्वर्ट हो रही है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। समझाया नहीं? चलिए देखेंगे आगे। बहुत बहुत काम की चीज़। यहाँ पे आपका जो एनोड होता है ना, और यहाँ पे भी ये आपको हमेशा से कंफ्यूजन होता है किसमें क्या आएगा। बस इतना दिमाग में फिट कर लो कि यहाँ पे Electrolytic Cell के अंदर में आपका एनोड होता है पॉजिटिव। Electrolytic Cell के अंदर में आपका एनोड क्या होता है? पॉजिटिव। बस जिसको ये समझ गया उसको सब समझ गया। इतना ही दिमाग में फिट कर लो। आपने ए प्लस ग्रेड सुना है या नहीं सुना है, बस वही चीज़ है।
ए प्लस, ए प्लस किसके केस में? इलेक्ट्रोलिटिक के केस में आपका ग्रेड कैसा है? ए प्लस, ए प्लस, ठीक है। तो ए हो गया प्लस। अब सुनो ध्यान से, अगर एक है प्लस तो दूसरा क्या रहेगा? माइनस। चलिए बढ़ेंगे आगे। अब मुझे एक बात बताओ, इसके केस में इसका नाम है Electrolytic Cell, तो उसका उल्टा है Galvanic or Voltaic Cell. इसके केस में एनोड है प्लस, तो इसके केस में एनोड क्या रहेगा? माइनस। इसका कर दो उल्टा, इसके केस में एनोड है प्लस, ए प्लस ग्रेड, तो इसके केस में एनोड कैसा रहेगा? माइनस। इसके केस में कैथोड है माइनस, तो इसके केस में कैथोड कैसा रहेगा? उसका उल्टा प्लस। तो ये हो गए आपके सेल के टाइप्स। याद रखो इसको, क्योंकि जब Cell Reaction लिखते हैं ना तो पता ही नहीं रहता कि कैथोड पॉजिटिव है या एनोड पॉजिटिव है। बस याद रखो कि Electrolytic Cell के केस में ग्रेड कैसा होता है? ए प्लस। एनोड कैसा होता है? प्लस। ले लो स्क्रीनशॉट। चलिए अब हम लोग पढ़ेंगे पहले इसके एग्जाम्पल को, फिर इस एग्जाम्पल को। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट किए बिना डिस्कस करते हैं अपने Electrolytic Cell के अलग अलग टाइप्स को कि कौन से कौन से सेल होते हैं, उनका वर्किंग कैसे होता है, Construction कैसे होता है, रिएक्शन कैसे होती है, देखेंगे उस चीज़ को। चलिए अब देखेंगे आगे। तो आगे मैं पहले चीज़ जो स्टडी करने वाली हूँ वो है आपकी दो टाइप्स। मतलब जो भी आपके Electrolytic Cell है ना, उसके दो टाइप के सेल को हमें इस पर्टिकुलर ट्वेल्थ में स्टडी करने का है। पहला है आपका Electrolysis, Electrolysis of fused or Molten NaCl। Second है आपका इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ एक्वस NaCl। तो बस आपको अपने दिमाग में एक ही चीज़ फिट कर, कर लेनी है कि आपको पेपर में कहीं पे भी इलेक्ट्रोलिसिस वर्ड दिख जाए ना तो दिमाग में फिट कर लो, इसका नाम काय से चालू हो रहा है? इलेक्ट्रो से। यहाँ पे कन्वर्शन किसका होने वाला है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी का केमिकल एनर्जी में। यहाँ पे भी नाम काय से चालू हो रहा है? इलेक्ट्रो से। यहाँ पे भी नाम काय से चालू हो रहा है? इलेक्ट्रो से। मतलब ये दोनों के दोनों सेल एग्जाम्पल किसके हैं? Electrolytic Cell के। दूसरी बात, आपको पेपर में कहीं पे भी फ्यूज्ड या मोल्टन NaCl आ जाए ना तो याद रखना है कि फ्यूज ही मोल्टन होता है। कहीं पे मोल्टन पूछ लिया जाता है, कहीं पे फ्यूज पूछ लिया जाता है। अगर आपको एक ही नाम पता है, काम सारे पता है, बट नाम एक ही पता है, और क्या पता एग्जामिनर दूसरा ही वाला नाम पूछ दे दे और पूछ ले, तो आपको दोनों नाम को याद रखना है। दोनों नाम है इक्वली इंपॉर्टेंट। एक है आपका एक्वस, जब भी पेपर में क्वेश्चन आता है तो वहाँ ध्यान से पढ़ो, एक्वस वर्ड है या मोल्टन और फ्यूज वर्ड है। पेपर में ये पूछा जाता है, बच्चे ये रिएक्शन देके आ जाते हैं, ऐसा नहीं करना है। ले लो इसका स्क्रीनशॉट, फिर देखेंगे वन बाय वन दोनों को अभी। दूसरी काम की बात, जब भी आप कोई भी सेल को एक्सप्लेन करोगे, बहुत बहुत काम की चीज़ है, जब भी आप कोई भी सेल को एक्सप्लेन करोगे तो सबसे पहले आप उसका ड्रॉ करोगे, सबसे पहले आप बताएंगे Construction, कि Construction क्या होने वाला है, फिर आप बताएंगे उसका डायग्राम, उसका सेल का रिप्रेजेंटेशन आप करेंगे, सेल रिप्रेजेंटेशन। तीसरी चीज़ आप बताएंगे कि यहाँ पे कैथोड क्या है, एनोड क्या है, Electrolyte क्या है। फिर आप देंगे सेल के रिएक्शन को, सेल के रिएक्शन को, और फिर आप लास्ट में बताएंगे रिजल्ट्स को। तो कहना मुझे ये है कि आपको पेपर में कोई भी सेल अगर आ जाए ना, सबसे पहले याद रखो इस फॉर्मेट को। बुक के लंबे चौड़े एक एक पेज एक्सप्लेन करते नहीं बैठना है। पहले Construction, सेल का रिप्रेजेंटेशन, कैथोड, एनोड और Electrolyte क्या है उनके नाम, सेल का रिएक्शन और रिजल्ट, इतना ही एक्सप्लेन करना है, ठीक है। तो अगर ये वे रहता है आपका तो आपको पूरे मार्क मिलेंगे, क्योंकि पेपर में एक या दो सेल हर साल आते हैं, तो आपको इसी वे में उसको एक्सप्लेन करने का है। चलिए देखेंगे इस पार्ट को सबसे पहले। वैसे तो सेल पढ़ना सभी लोगों को बहुत टफ लगता है क्योंकि सेल में आती है रिएक्शन, लेकिन मैं आपको सारे के सारे रिएक्शन ऐसे पढ़ाऊंगी कि आपके सारे के सारे डाउट एकदम क्लियर हो जाएंगे और सारे के सारे रिएक्शंस को आप बुक में देखे बिना ही लिख लोगे। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट किए बिना देखेंगे अपने सेल के अलग अलग टाइप्स को। चलिए देखेंगे। तो पहला जो आपका टाइप है जिसको हम लोग स्टडी कर रहे हैं वो है आपका Electrolysis of fused or Molten NaCl। हम लोग स्टडी कर रहे हैं Electrolysis of fused or Molten NaCl को। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे इसके Construction को। सबसे पहले देखेंगे इसके Construction को। तो Construction में सबसे पहले काम जो मेरे को करने का है वो मैंने लिया है बीकर को। सबसे पहले मैंने आपके बीकर को लिया है और आपको बहुत अच्छे से पता है कि कोई भी सेल को बताने के लिए Electrode और Electrolyte को बताना पड़ता है। तो एक लेंगे आपका Electrode, ये भी रहेगा आपका Electrode और यहाँ पे रहेगा आपका Electrolyte, ठीक है। ये है आपका पहला Electrode, ये है आपका सेकेंड Electrode. इसको मैं कनेक्ट करूँगी बैटरी से।
ये है आपकी बैटरी, डीसी बैटरी, ठीक है, याद रखना है। अगर इस सेल को बैटरी नहीं दी तो ये सेल पे मार्क्स भी मिलेंगे क्या? नहीं, क्योंकि ये सेल का नाम ही स्टार्ट होता है इलेक्ट्रो, मतलब इलेक्ट्रिक पावर तो देना ही पड़ेगा, इलेक्ट्रिक सोर्स तो देना ही पड़ेगा। तो ये रहा आपका इलेक्ट्रिक सोर्स। चलिए मुझे एक बात बताइए, Electrolytic Cell में हम लोगों ने क्या देखा, कौन सा ग्रेड होता है? ए प्लस, मतलब वहाँ पे आपका जो प्लस है वो क्या रहता है? ए प्लस एनोड। तो ये रहेगा आपका एनोड, क्योंकि इस पे कौन सा साइन है? प्लस। अगर एनोड है प्लस तो माइनस वाला क्या रहेगा? माइनस वाला रहेगा आपका कैथोड। तो इसके केस में Construction में आप सबसे पहली चीज़ जो बताएंगे वो आपको देने का है आपके सेल का रिप्रेजेंटेशन। तो ये हुआ आपके सेल का रिप्रेजेंटेशन। इस बीकर के अंदर में आपने लिया है मोल्टन NaCl को और फ्यूज्ड NaCl को, आपने फ्यूज्ड और मोल्टन NaCl को लिया है। तो मैंने यहाँ पे क्या जाना, यहाँ पे मैंने ये देखा कि मेरा जो Electrode है ना, Electrode वो बने हुए हैं कार्बन के, कार्बन Electrode मैंने लिए के लिए है, कार्बन Electrode, ठीक है। यहाँ पे जो मेरा Electrolyte है ना वो है मोल्टन और फ्यूज्ड NaCl, मतलब मैंने NaCl को इलेक्ट्रिक पावर की हेल्प से पिघला दिया है, मेल्ट कर दिया है, इसलिए उसका नाम क्या है? मोल्टन NaCl, ठीक है। यहाँ पे हम लोग यूज़ कर रहे हैं डीसी पावर सोर्स को, ठीक है, इतना आपको याद रखना है। साथ ही साथ आप यहाँ पे बता दो एनोड क्या है, कैथोड क्या है, तो आप लोगों को ये चीज़ बतानी है। खूब सारी थ्योरी लिखने की ज़रूरत नहीं, इतना बता दो, ये चीज़ बता दो। चलिए देखेंगे आगे। आगे मैंने यहाँ पे ये जाना, ध्यान से पहले Cell Reaction को देख लेते हैं, फिर उसको यहाँ पे देखेंगे। तो चलिए देखेंगे Cell Reaction को। Cell Reaction में मैंने ये जाना कि पहली आपकी एक Cell Reaction होगी एट एनोड और दूसरी Cell Reaction रहेगी आपकी कैथोड। एक होगी आपकी एनोड पे, एक होगी आपकी कैथोड पे। और कैथोड और एनोड की जब भी रिएक्शन को मिक्स करते हैं तो उससे क्या बनता है? Overall cell reaction.
ओवरऑल Cell Reaction को हम लोग नेट Cell Reaction भी बोलते हैं। याद रखना है कि जब हम लोग किसी भी सेल को लिखेंगे सबसे पहले हेडिंग देंगे, Construction के अंदर हम बताएंगे Electrode क्या है, Electrolyte क्या है, पावर सोर्स क्या यूज़ किया है, ठीक है। सेल को रिप्रेजेंट करेंगे, सेल के रिएक्शन बताएंगे कि एनोड पे क्या रिएक्शन होगी, कैथोड पे क्या रिएक्शन होगी, दोनों की रिएक्शन को जब मिलाएंगे तो उसका नाम क्या रहेगा, ओवरऑल Cell Reaction और नेट Cell Reaction. चलिए आगे मैंने यहाँ पे ये जाना कि सबसे पहले तो आप लोग ले रहे हो NaCl को, तो NaCl को जब लेंगे तो सबसे पहले NaCl क्या होगा, टूटेगा, टूटेगा या नहीं, मोल्टन है, मेल्ट होगा, टूटेगा। इसमें रहेंगे आपकी दो चीज़ें, Na plus और Cl minus, समझा या नहीं। तो यहाँ पे मैंने ये जाना कि NaCl में है दो चीज़ें, Na plus Cl minus ion, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ, आपके एनोड, आपका जो एनोड है वो कैसा है, प्लस। आपका जो कैथोड है वो कैसा है, माइनस। समझा या नहीं? आ जाओ इधर। अब मुझे एक बात बताओ, according to the principle of common sense, according to the principle of common sense मैंने यहाँ पे ये जाना कि ये NaCl जो है ना, ये दो पार्ट में टूटेगा। पहला रहेगा आपका Na plus और दूसरा रहेगा आपका Cl minus. समझा या नहीं? मुझे बताओ एनोड कैसा होता है, A plus. एनोड कैसा है, प्लस। एनोड है आपका प्लस, कैथोड कैसा है, माइनस। अब मुझे एक बात बताओ, दुनिया में आज तक हुआ क्या है, प्लस के पास कौन गया, माइनस, माइनस के पास कौन गया, प्लस। तो यहाँ पे इस Electrode के पास में चार्ज है प्लस, एनोड है प्लस, ए प्लस, तो इसके पास कौन जाएगा, माइनस वाला। तो माइनस कौन है, Cl minus ion. समझा या नहीं? जब चार्ज है plus, A plus, anode plus, तो माइनस वाला गया इसके पास में। तो प्लस वाले के पास कोई ऑप्शन बचा क्या? नहीं, प्लस वाला जाएगा माइनस के पास में। समझा या नहीं? बस ये है आपका प्लस, तो प्लस के पास कौन जाएगा, माइनस वाला। तो लिया मैंने Cl minus ion. Cl minus ion जो है मेरे इलेक्ट्रॉन को करेगा लूज और बनाएगा Cl2 gas.
ठीक है, यहाँ पे सी एल टू है, इसलिए मैंने यहाँ पे भी क्लोरीन कितने लिए? दो। यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन कितने लिए? दो। क्योंकि क्या सी एल गैस एग्जिस्ट करती है? नहीं एग्जिस्ट करती है, सी एल टू एग्जिस्ट करता है ना, तो सी एल दो है, क्लोरीन कितने हैं? दो। तो यहाँ पे भी क्लोरीन कितने लेंगे? दो। इलेक्ट्रॉन कितने लेंगे? दो। समझा या नहीं? बुक में खूब सारे रिएक्शन दे रखे, इतना सारा नहीं करने का है, ठीक है। अब एक बात बताओ, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का क्या हुआ है? लॉस, इसलिए ये रिएक्शन का नाम क्या रहेगा? ऑक्सीडेशन रिएक्शन। यहाँ पे आपके इलेक्ट्रॉन का हुआ है लॉस, ओ ए ओ ए। बस आपको इतना ही याद रखना है कि एनोड और ऑक्सीडेशन मतलब ओ ए, आपका ऑक्सीडेशन रिएक्शन कहाँ पे होने वाला है? एनोड पे। एनोड का साइन कैसा है? ए प्लस, एनोड है प्लस, ऑक्सीडेशन रिएक्शन होगा एनोड पे, इसलिए आपके इलेक्ट्रॉन का लॉस कहाँ पे हुआ है? एनोड पे। चलिए देखेंगे आगे। आगे मैंने यहाँ पे ये जाना कि मेरा कैथोड कैसा है? माइनस। माइनस के पास कौन जाएगा? प्लस। तो मैंने लिया एन ए प्लस को। जब आ जाए प्लस तो आप वहाँ पे क्या करते हो? इलेक्ट्रॉन को ऐड, वो देगा आपको एन ए। मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे है इलेक्ट्रॉन दो, यहाँ पे है इलेक्ट्रॉन एक, ये तो अनफेयर हो गया ना, तो इसको हम लोग कर देंगे दो से मल्टीप्लाई। समझाया नहीं? क्योंकि काम की बात जो है वो ये है, मुझे इलेक्ट्रॉन को करना है कैंसिल, लेकिन इलेक्ट्रॉन तो कैंसिल तभी होंगे ना जब इलेक्ट्रॉन कैसे रहेंगे? सेम। इसलिए अगर इलेक्ट्रॉन सेम नहीं है तो आपको सेम करवाना है। पहले ये यहाँ पे वन वन था, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन दो थे, यहाँ पे वन था, ये तो अनफेयर हो गया ना, इसलिए मुझे इस इलेक्ट्रॉन को दो करने थे, तो मैंने पूरी रिएक्शन को दो से कर दिया मल्टीप्लाई। ठीक है, इलेक्ट्रॉन से इलेक्ट्रॉन क्या हो गए? कैंसिल। लेफ्ट हैंड साइड वाला लिखूंगे लेफ्ट हैंड साइड में, राइट हैंड साइड वाला लिखेंगे राइट हैंड साइड में। ठीक है, तो इस तरीके से मैंने इसको लिख दिया है। चलिए, समझाया नहीं तो आपको अब देखो प्रॉब्लम कहाँ जाएगी, मैं आपको बताती हूँ। सब आपको समझ गया है कि एनोड के ऊपर साइन कैसा है? प्लस, ए प्लस, प्लस के पास कौन जाता है? माइनस। प्लस के पास आपका एनोड है प्लस, कौन जाएगा? माइनस वाला, लिख दिया माइनस वाला। एंड कैथोड है माइनस, माइनस के पास कौन जाता है? प्लस। याद रखो एक चीज़ बहुत बहुत काम में आएगी, याद रखो।
जब कोई चीज़ के पास है चार्ज माइनस, जब कोई चीज़ के पास है चार्ज माइनस, तो वो आपको इलेक्ट्रॉन देता है, क्योंकि उसके पास चार्ज क्या है, माइनस, तो वो इलेक्ट्रॉन को देगा। चार्ज ही है माइनस तो इलेक्ट्रॉन को देगा ना, माइनस माइनस, समझा या नहीं? अगर कोई चीज़ है उसके ऊपर चार्ज है प्लस, चार्ज है प्लस, तो वो इलेक्ट्रॉन को लेगा, समझा या नहीं? अगर कोई चीज़ है जिसके ऊपर चार्ज आ जाए माइनस, वो इलेक्ट्रॉन को देगा। अगर कोई चीज़ है जिसके ऊपर चार्ज आ जाए प्लस, वो इलेक्ट्रॉन को लेगा, समझा या नहीं? चलिए लिख ले लो इसका स्क्रीनशॉट। चलिए अब मैंने सेल को तो एक्सप्लेन कर दिया, रिप्रेजेंटेशन को दे दिया, इसके टाइप्स बता दिए, रिएक्शन बता दी, ओवरऑल Cell Reaction बता दी। बचता क्या है? बचता है मेरा रिजल्ट। तो देखेंगे कि रिजल्ट क्या है। रिजल्ट में मैंने यहाँ पे ये जाना कि आपकी जो क्लोरीन गैस है, क्लोरीन गैस वो लिबरेट होगी, क्लोरीन गैस आपकी लिबरेट होगी एट एनोड, मतलब एनोड पे से आपकी ग्रीन कलर की क्लोरीन गैस निकलेगी। और दूसरी चीज़ जो मैंने यहाँ पे जानी वो ये है कि जो भी मेरा सोडियम मेटल है ना, वो डिपॉजिट होगा एट, डिपॉजिट कहाँ पे होगा, एट कैथोड। एनोड पे आपकी निकलेगी क्लोरीन गैस, कैथोड पे आपका डिपॉजिट होगा सोडियम। आपको जिस तरीके से मैंने इस सेल को समझाया है, मैं वैसे गारंटी देती हूँ मैं आपको सारे के सारे टफ से टफ सेल भी ऐसे ही समझा के दूंगी, जिससे आपके पूरे के पूरे कंसेप्ट भी क्लियर होंगे। Thank you very much for watching this video. If you find this video interesting then please do like, share and subscribe to our channel. Like तो बनता ही है। Thank you.